है है गाइज वेलकम बैक टूए चैनल और यार उमीद करता हूं कि आप सारे ठीक होगे और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो सबसे पहले जाके यार सब्सक्राइब कर दो क्योंकि यहां पे अन फिल्टर आपको टॉक्स मिलेंगी रोज फुटबॉल मैचीज होते हैं सब शेयर घरता हूं मैं यहां पर तो यार आज हम बात करेंगे जो कल समिवाइनल हुआ चैंपियंज लीग का लिवरपूल वर्सेज विया रियल एंड कल जो मैंने प्रिव्यू छोटा सा बनाया था उसका उसमें जिस हिसाब से मैंने बताया था वैसे ही गेम चली कि कोई भी अवे टीम जब वाँ पर आती है तो सेटल डाउन नहीं हो पाती वो एड्मॉस्फियर और प्लस इस साल जो लिवरपूल जी से साब की फॉर्म में है और वैसे ही कल हुआ स्टार्ट हुई गेम जब तो लिवरपूल ने स्टार्टिंग से ही प्रेसिंग स्टार् भी बहुत क्रॉसिस जाले ट्रेंट अलेक्जेंडर आर्नल ने एंड्रू रोबर्सन ने दोनों ने फ्लैंक से बीच में बहुत अच्छा चांस मुहमद सला ने बनाया था माने के लिए बीच में ठीहागों का फर्स्ट हाफ में पोस्ट भी लगा उन्होंने बहुत क्यूट भी करी फर्स्टिशायब में इसपेशली फर्स्टरे eggplant कर दिया इस्ट yar ऐसे क्रियूर नहीं किरिट इंचे कि स्कोर लाइन के साथ दोनों टीम्स डगाउट में जाती हैं फिर सेकेंड हाफ शुरू होता है आपको भी बता है यह वाद के फर्स्ट टैन मिनट किसी भी हाफ के नर्व को सेटल डाउन करने के लिए बहुत जरूरी होते हैं एक बार यह फाइफ टू टैन मिनट्स अगर आ खाने शुरू कर दिये और वही हुआ विया रियल कर गई फर्स्ट गोल हैंडर्सन ने क्रॉस जालते हो एक लकी डिफ्लेक्शन मिली उनको और रूली का भी हाथ लगा उस पर जो बोल की पर था विया रियल का एंड नेट में घूज गई गोल तो वन निल लिवर्पूल हो ने सेकेंड गोल भी कंसीड कर दिया एंड टू निल लिवर्पूल होगी 53 54 मिनट में जो की एक दम से बिल्कुल ऑपोसेट हुआ फर्स्ट हाफ को देखते हुए बिल्कुल सेकेंड आफ बिल्कुल अलग स्टार्ट हुआ बट विया रियल ने भी काफी कोशिश करी उनका ह बिल्कुल लो ब्लॉक में खेल रही थी टेम वर इन मिड ब्लॉक हम कह सकते हैं क्योंकि वर अलसो ट्राइंग के कई ना कई हम अपना प्ले बनानी कोशिश करें जैसे जो एकलेटिकों मडरेट फर्स्ट लैग में नहीं कर रही थी सेटिग अगेंस्ट तो इट वस नॉट लो ब्लॉक मिड ब्लॉक बट लिवर्पूल के अगर आप सामने हो तो वह चांसे अपने करते ही हैं और उन्होंने वह करें एक बारी उन्होंने टू-0 की लीड ले ली फिर लिवर्पूल ने कोशिश करी कुछ अटैक्स बनाने की बट फाइनल थर्ड में वह जाहीं नहीं थी नहीं से बचाने को पूरे मैच कि अगर हम बात करें तो बट विए रियल ने फर्स्ट हाफ में काफी एक्जिक्यूट अच्छा करा अपना प्लैन बट सेकेंड हाफ में वह क्रंबल हो गए प्रेशर के चलते हुए जो की बनता भी था कि देखतेवें उनके ला लीगा के फांब ना लेट हैं फाइनल थर्ड में प्ले आपना दिखाया नीं कुछ खास कुछ प्रेशर डा डाला इंते लिबर पूल यह थोड़ी क्रम्बल करें तोड़े प्रेशर में locksको था उस एंधू स्बाद यह हम सारे मरी हुभा यह की M तो निल की ल्ट के बाद क्या लु़्यारियल कमबैक कर सकतی है했 rankings निए रिएमिंध में लगता के कमबैक कर सकती है यहाँ से टीक लिए वेंग्स सोब्सक्राय गणार यह भट्ड्धिपनों तो लिवर्पूल 2-0 मेरको नहीं लगता किसी भी ग्राउंड में क्रम्बल करें यह लीड और लिवर्पूल ने एक पैर अपना रख दिया है चैंबिन्स लीग फाइनल में तो जो सेकिंड लेग होगा वो एक मैज अप्चारिकता ही रही है वो देखा जाए तो पाकी कुछ है नहीं खेलने को सेकिंड लेंग में अगर चाहे तो अब उनके लिए सेकिंड लेग में डूड़ाई सिच्वेशन है ओल आउट अटक उनको जाना पड़े का सेकिंड लेग में कि शायद फर्स्ट गोल अगर विए रियल मार दे तो शायर एक ही और से चांज थोड़ा सा बन जाए उनका जो कि मेरे एकाल से बहुत ही मुश्किल है तो कॉंग्राट्स तू लिवरपूल बहुत बढ़िया के लिए वह एंड कॉड रूपल के सपने जो हैं उनके अभी भी अलाइव हैं अभी भी कॉड बट ऑन पेपर ही बड़ा है बाकी कुछ है निमाज में देखने को मैंचेस्टिर उनाइटेड वसे चेल्सी ओल्ट्रेफर्ट स्टेडियम मैंचेस्टिर उनाइटेड के होम पे होगा रात को प्रेमिर लीग में कुछ साल पहले यह जो फिक्स्टर था बहुत ही इसकी रही नहीं है बहुत अच्छा विक्स्टर होता था पहले और आज भी कुछ ऐसे ही है रात को चैल्सी जो की अराम से थर्ड फिनिश कर जेंगी ना वो टाइटल के लिए जा सकते हैं इस वक्त ना वो टॉप फोर से नीचे आ सकते हैं बीच में है बिल्कुल चैल्सी प्रेमेर लिग टेवल में वही पर हम बात करें युनाइटेड की तो युनाइटेड इस उन सेवंथ वो टॉप फोर में नहीं आ सकते हैं बट येस से अगर वो नीचे घए तो कॉन्फरेंस लीग में उनको जगा नहीं मिलेगी दोनों के लिए सिंगिकेंस एस सच तो चैल्सी यूसीयल से बाहर हो चुगी है दियाल मट्रेड से काफी अच्छे फॉर्म में है चैल्सी काफी अच्छी फुटबॉल खेलिया वनों इस सीजन युनाइटेड के कुछ इंजिरी कंसर्न्स भी है आज के मैंच में आरन वैंड बिसाखा मैगवायर, शॉर, फ्रेड सेंचो यह सारे अवेलिबल नहीं है आज के मैंच में तो बचा ही का पहली दूबाद उनाइटेड में के लाइन अपनी वो उतारे अच्छी उनके पाद बहुत ही कम उप्शन है जिनके साथ आज वो जाएंगे बट येस जिस चीम में रोनाल्डो हो यू कैनाट राइट ड ओल ट्रैफर्ड में नहीं जीते हो तो किया आज जी सकती है और जील्सी के जीतने के वाप इन आज गशन केरह पर उन हो में अगर जेखा जाएं तो फॉर्म भी बड़िया चल्सी कही है तो ठीक है मैनेजर उनको नेजर मिलग है बत्ड प्लेयर से जो डिजायर मिलना चाहिए प्रेमेर लीग में खेंगने का वो लाक है इस बार ही उनका प्रेमेर लीग में बट उनाइटे और चल्सी रग तू हेविएट्स और मेरी प्रेडिक्शन अगर पूछो तो आई विल गोविट 3-1 चल्सी 3-1 विक्ट्री देखता हूं चल्सी की क्योंकि बहुत ही बड़ी है वो ठीक है चल्सी के आप अर्गुमेंट कर सकते हो कि उनका भी डिफेंस का इबारी करंबल हो जाता है जैसे कि अपने ब्रेंटफ क्योंकि यह पहला मैच है उनका जब से उनके अनाउंस वहें कि वर रियाल मटरिट जाएंगे उन पर भी नजरे हों की काफी बाकि काफी कुछ है इस मैच में अगर आप ऐसे मैच के हिसाब से देखो तो बट टाइटल सिगनिफिकेंस यह प्रेमेर लीग के हिसाब से इतनी झाल झाल